दोस्तों आज मैं आप लोगों के साथ सेर करने वाली हूं कच्छी दावेली का मसाला जो हम दावेली में यूज़ करते हैं यह इंस्टेंट बनने वाला है पांच मिनट में बन जाता है यह मसाला तो चलिए हम मसाला बनाना इस्टार्ट करते हैं बुश्कार दोस्तों आपका मेरे यूटूब चैनल सेटाइस की चनान ब्लोग में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आप लोगों के लिए लेकर आए हूं एक न्यू रेसिपी जो कि दावेली का मसाला है आज मैं दावेली का मसाला बनाने वाली हूं दोस्तों तो चलिए मसाला बनाने स्टार्ट करते हैं मसाला बनाने के लिए मैंने लिया धनिया सौंफ और ये डालचीनी है दो तिन टुपड़ा और तिन चार लॉंग है दो तिन छोटी लाची है और एक बड़ी लाची है इसे ज्यादा ने रोष्ट करना है बस थोड़ा ही रोष्ट करना है इसमें खुसभू आने तक मसाले में तिल बहुत जरूरी है तिल से इसका प्रेश बहुत बढ़ जाता है और यह बहुत ही चटपटा और यह में बनने वाला है यह मसाला अब इसे निकाल लेंगे ठंडा होने तक इसको हम लखेंगे थोड़ा थंडा हो जाएगा उसको हम पीस लेंगे अब इसमें डालेंगे नारियल का पाउडर जो बिजी से बुरादा कहते हैं और इसमें लेंगे दो बड़े चममच कासमेरी लाल मिर्च पाउडर इसे कलर बहुत अच्छा आएगा और आमचूपऊदर लेंगे रहना इसमें आरपनाफ वसको क्लादर लेंगे अ नुसार काला नमख दबेली का मसाला है तो थोड़ा खटा मिठ्था तो होना चाहिए ना इस लेंगे मसाला मार रेडी हो चुपा आप देख सकते हैं इससे हम 6-7 महिनी के लिए फ्रीज में स्टोर करके रख सकते हैं जिना खराब हो इसके लिए हम इसमें डालेंगे तेल इसमें मैं स्वयविन का तेल डाली हूँ आप कोई भी तेल डाल सकते हैं संफ्लावरो गहरा सिंग दाने का तेल आप डाल सकते हैं इससे क्या रहेगा कि मसाला मारा खराब नहीं होगा लीजिए दोस्तों कच्ची दाबेली का मसाला तयार है मसाला कैसा लगा आप जरूर कमेंट में बताना और अगर चैनल पे नए है तो प्लीज पहले सस्क्राइब कर लेना और बेल आइकन जरूर दाबाना ताकि मेरे आने वाले वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे बाइबाइबाइब थाइंक्स पार वाचींग इंज्वाइब